तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Blender 3D और Spline 3D दोनों में डिफरेंस क्या है, किस चीज़ को कब यूज़ करें, कौन सा software आपके पाइपलाइन के हिसाब से सही रहेगा नहीं रहेगा, इसके बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले आते हैं हम Blender पे। Blender का बेसिक फीचर यही है कि इसमें हर एक चीज़ आपको मिल जाएगा, motion graphics, 3D, 2D, composition, VFX, हर एक चीज़ एक स्विस आर्मी नाइफ की तरह आप समझ लो, जिस एक नाइफ के अंदर मल्टीपल आपको फीचर्स मिल जाते हैं। इस तरह का आपका Blender 3D होता है, ठीक है। इसके अंदर हर एक चीज़ लाइटिंग से लेकर sculpting, simulation, rendering, modeling, compositing, VFX related stuffs, motion graphics, सब कुछ आप यहाँ पे कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर software है, ओपन सोर्स कम्युनिटी है इसका। कोई भी हेल्प चाहिए डायरेक्टली आप कम्युनिटी में डिस्कॉर्ड के थ्रू या यूट्यूब वगैरह के थ्रू, रेडिट वगैरह के थ्रू आप किसी भी ग्रुप में ज्वाइन कर लो या वीडियोस वगैरह सेंड कर दो, आपको हेल्प तुरंत में मिल जाएगा। On the other hand Spline 3D, Spline 3D basically इसका ये वेब बेस्ड एक 3D software है या 3d website है, जहां पे आप directly on website, on the web page आप डायरेक्टली 3D मॉडल्स वगैरह क्रिएट कर सकते हो, animation, rendering वगैरह का काम कर सकते हो। इसका कम्युनिटी उतना बड़ा नहीं है, जस्ट अभी अभी 2022 या 23 तक में के बीच में अभी लॉन्च हुआ था, और अभी उतना जब जिस टाइम पे ये वीडियो बन रहा है उस टाइम तक इतना लेटेस्ट कुछ इतना खास इसमें बढ़ा नहीं है, तो इसका कम्युनिटी अभी भी बहुत छोटा है। On the other hand Blender का कम्युनिटी बहुत ज़्यादा बड़ा है, इसमें बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। पर Spline 3D में आपको ज़्यादा फीचर्स नहीं मिलेंगे, आपको बने बनाए प्रीसेट्स मिल जाएंगे, उसके थ्रू आप animation कर सकते हो, या फिर अगर आप कस्टम डालना चाहो वो भी कर सकते हो, बट आपको Blender जितने फंक्शंस नहीं मिलेंगे। rendering, एनिमेशंस में की फ्रेम्स कैसे एडजस्ट करना हो सकता है वो सब ना मिले। ये कैरेक्टर क्रिएशन के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप Spline 3D यूज करना चाहते हो तो कैरेक्टर क्रिएशन के लिए बहुत अच्छा है। इसमें प्री बिल्ड टेम्पलेट्स आपको मिल जाते हैं, कस्टमाइजेबल फीचर्स भी होता है इसमें, animation भी अच्छे से हो जाएगा, easy to use key framing का ऑप्शन है, मोशन ग्राफिक्स वगैरह इजीली अगर आप मोशन ग्राफिक्स वगैरह बनाने में इंटरेस्टेड हो तो आप Spline 3D यूज कर सकते हो। rigging वगैरह ऑटोमेटिकली हो सकता है, बोन मैनिपुलेशन वगैरह सब ऑटोमेटिकली हो जाता है इस पे, तो आपको मैनुअल प्रोसेस करने का जरूरत नहीं पड़ता है। rendering के लिए इसके अंदर बिल्ट इन एक रेंडरर है जो क्विक रिजल्ट देने का काम करता है। On the other hand Blender में हर तरह का आप modeling कर सकते हो, सिर्फ कैरेक्टर modeling ही नहीं, polygonal modeling, sculpting, procedural modeling, हर एक तरह का modeling कर सकते हो। यहाँ animation में की फ्रेम कॉन्स्टेंट्स है, जो बेसिक बेसिक animation है, animation का कोर प्रिंसिपल होता है वो Blender के अंदर है। तो अगर आप animation के बारे में जानना चाहते हो तो Blender से स्टार्ट अगर करते हो तो आपको Blender का इन डेप्थ नॉलेज हो जाएगा कि animation कैसे स्टार्ट होता है, फिजिक्स सिमुलेशन कैसे होता है, कांस्टेंट बेस्ड animation कैसे होता है। बहुत सारी ऐसी चीजें जो आपको Spline के अंदर नहीं मिलेंगी, वो Blender के अंदर है। rigging के हिसाब से character rigging and object rigging दोनों है इसके अंदर। इसके अंदर दो rendering इंजन है Blender के अंदर, जिसका नाम है CYCLES और eevee। कंपोजिटिंग के लिए हम पोस्ट प्रोडक्शन इफेक्ट के लिए यूज कर सकते हैं, कलर ग्रेडिंग के लिए हम यूज कर सकते हैं, कलर करेक्शन के लिए Blender को यूज कर सकते हैं। तो ऑल इन वन software है आपका Blender। अब आते हैं थोड़ा सा हम कंपैरिजन में, Blender इजी है या Spline इजी है, या क्या चीज कौन से software में ज्यादा हैंडी है। तो फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से Blender 3D जो है सो बहुत सारे टास्क को कंप्लीट कर सकता है, बहुत सारे task multitasking setup perform कर सकता है हमारा Blender।
On the other hand Spline 3D जो है बेसिकली फोकस यही करता है कि कैरेक्टर क्रिएशन कर सके और animation पे ध्यान दे सके। इसका ज़्यादा और कोई मल्टीटास्किंग टाइप का इसका फीचर नहीं है, जस्ट कैरेक्टर एंड क्रिएशन या फिर animation. Blender 3D का जो लर्निंग कर्व है, यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा बहुत सारे ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे, बहुत सारे ऐसे डिस्कॉर्ड फ्रेंड्स मिल जाएंगे या रेडिट फ्रेंड्स मिल जाएंगे जो आपको हेल्प करेंगे आपके Blender जर्नी को स्टार्ट करने में। On the other hand Spline 3D में उतने आर्टिस्ट नहीं मिलेंगे, बट इजी टू लर्न है, आप खुद से भी थोड़ा बहुत छेड़छाड़ करके देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। On the other hand Blender में बहुत सारी चीजें पूछनी पड़ेंगी कि ये कहाँ से होता है, वो कहाँ से होता है। अब आते हैं प्राइस के मामले में। प्राइस के मामले में Blender ओपन सोर्स software है, Blender के लिए कुछ भी पैसा दे, देने का जरूरत नहीं है। हाँ, अगर आप डोनेशन खुद से देना चाहते हो तो आप डोनेशन दे सकते हो, बट ये आपको बोलते नहीं है कि आपसे पैसा चार्ज करेंगे। ये ओपन सोर्स है और हमेशा ओपन सोर्स रहेगा। ओपन सोर्स प्रोजेक्ट जितने भी होते हैं, जो भी ओपन सोर्स होते हैं वो हमेशा फ्री ही होते हैं, कम्युनिटी उसको खुद से डेवलप करती है। On the other hand Spline हमारा पेड सब्सक्रिप्शन पे काम करता है, हर महीने कुछ ना कुछ आपको पे करना पड़ेगा रुपीज एंड then आप उसको यूज कर सकते। कम्युनिटी बेसिस पे अभी मैंने बताया Blender का कम्युनिटी सबसे बड़ा है instead of any other 3D software या एनी अदर software. अब बात करते हैं आपके लिए कौन सा टूल सही है फॉर बिगनर। अगर आप न्यू हो इस इंडस्ट्री में और आपको सीखना है 3D modeling कैसे होता है, animation कैसे होता है, तो श्योर आप Spline पे जा सकते हो और आराम से इसको यूज़ कर सकते हो। बहुत इजी टू यूज़ है, इजी टू अंडरस्टैंड है। आप ज़रूरत नहीं है किसी से हेल्प लेने का, आप खुद से भी प्रैक्टिस कर करके चीज़ें समझ सकते हो यहाँ पे कि कैसे काम होता है। On the other hand Blender अगर आप न्यू हो प्लस आपके पास उतने पैसे नहीं है कि किसी इंडस्ट्री को पैसे देके आप 3D सीखो, तो आप Blender पे स्विच कर सकते हो। हाँ, थोड़ा दिक्कत होगा स्टार्टिंग में सीखने में, पर एक बार अगर आप सीख गए तो Blender सबसे ईजीएस्ट software है अभी टिल नाउ। जो जितने भी 3D software चल रहे हैं उनमें Blender सबसे आसान है और सबसे सस्ता है प्राइसिंग के मामले में, फ्री एंड ओपन सोर्स है। प्लस हर महीने या हर साल कुछ ना कुछ नया ऐसा अपडेट आ ही जाता है इसमें जो रिवॉल्यूशनरी होता है, लाइक रे ट्रेसिंग का भी eevee में रे ट्रेसिंग का फीचर आ गया, तो हर बार कुछ ना कुछ अपडेट आता है। इन कंक्लूजन आपको मैं यही बोलना चाहूँगा कि ये आपके ऊपर है, आप किस तरह का काम करना चाहते हो, अपने 3D software से किस तरह का काम निकलवाना चाहते हो। अगर आप चाहते हो मल्टीपर्पज काम करवाना चाहते हो अपने 3D software से तो आप Blender पे स्विच कर सकते हो। अगर आपको सिर्फ 3D कैरेक्टर क्रिएशन चाहिए और animation चाहिए तो आप Spline 3D पे जा सकते हो। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आप मेरे से वन ऑन वन इंटरेक्शन करना चाहते हो, आपका कोई Blender प्रोजेक्ट है उससे रिलेटेड आपका कोई क्वेरी है वो जानना चाहते हो, कुछ सपोर्ट चाहिए, पर्सनल मेंटरशिप चाहिए, तो आप डायरेक्टली मेरा एक Patrion Page है वहाँ पे आप जाके उसको ज्वाइन कर सकते हो, जिसका नाम है personal support. Personal support tier अगर आप ज्वाइन करते हो तो वहाँ पे बहुत सारे मेंबर्स।
बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। मेरे बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो मैं मैंने खुद ने बनाया है और वो आप फ्री में मिल सकते हैं। बट वही अगर आप हेलो आर्टिस्ट वाला ज्वाइन करते हो तो उसमें आपको सिर्फ यूट्यूब रिलेटेड कंटेंट्स मिलेंगे, बिहाइंड द सीन्स मिल सकते हैं या कुछ एक्स्ट्रा मिल सकते हैं। तो अगर आपको मेरे से पर्सनल असिस्टेंट चाहिए या कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स चाहिए तो आप इस पर्सनल सपोर्ट वाले टीयर को ज्वाइन कर सकते हैं। ज़्यादा महंगा नहीं है, जस्ट थ्री डॉलर्स का है एंड दैट्स इट. ज्वाइन किए और आप मंथली बेसिस पे मेरे कम्युनिटी में आप एक्टिव रहोगे। बहुत सारे लोग अभी जुड़ने वाले हैं और जुड़ रहे हैं धीरे धीरे, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग जुड़ो और हम एक कम्युनिटी बनाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।